हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे राजस्थान की बहुत ही फ़ेमस लापसी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने एक कटोरी दलिया लिया है और एक ही कटोरी हमने गुड़ लिया है और ये एक कटोरी से थोड़ा सा कम हमने देसी घी लिया है और थोड़े से बादाम लिए हैं। ड्राई फ्रूट आप अपनी मनपसंद के डाल सकते हैं और ये फूड कलर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में देसी घी डालकर अच्छे से गर्म कर लेंगे और इसमें डाल देंगे दलिया। दलिया डालने के बाद इसे अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। दलिए को हमें लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है। इसे भूनने में चार से पाँच मिनट ही लगे हैं। और ये देखिए दलिए में हमारे कितना अच्छा कलर आया है, कितना अच्छे से भुन चुका है। भुनते भुनते एकदम गोल्डन कलर का हो चुका है। और अब हम इसमें डाल देंगे दो कटोरी पानी। पानी हमने इसमें गर्म डाला है और गुड़ डाल देंगे, बादाम डाल देंगे और एक पिंच रेड कलर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए इसमें एक उबाल लगा देंगे। एक उबाल आने के बाद अब हम इसे ढक के सात से आठ मिनट पकाएँगे। हमें इसे लो मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। तेज़ गैस पे बिल्कुल नहीं पकाएँगे, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। और ये देखिए दलिया हमारा अच्छे से गल चुका है और इसका पानी भी काफ़ी कम हो चुका है। अब हमें इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि इसका पानी पूरी तरह सूख ना जाए। इस प्रक्रिया को करते हुए हमें सात से आठ मिनट और लगे हैं। और ये देखिए लापसी हमारी कितनी अच्छे से बन के तैयार हुई है। ये एकदम सुपर टेस्टी और लाजवाब लापसी बनकर तैयार हुई है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और झटपट से बनके तैयार भी हो जाती है। ये इतनी टेस्टी बनी थी कि इसके आगे सभी तरह के हलवे फेल हैं। इस रेसिपी को एक बार इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें। ये सुपर टेस्टी और हेल्दी रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.